जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप लोग? I hope अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, घर पर होंगे, सुरक्षित होंगे। चलिए दोस्तों जल्दी से फटाफट क्लास को सेशन को सब्सक्राइब कर दीजिए जल्दी से फटाफट। Motivation video, good morning Raja Babu, good morning. जल्दी जल्दी क्लास में आ जाएंगे सब लोग, दस बज चुके हैं सुबह के। जल्दी नींद से उठिए, जागिए, क्लास स्टार्ट हो चुकी है आपकी ऐतिहासिक क्लास NCERT की। सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक क्लास में पढ़ाया जा रहा है। क्लास नोट्स और पीडीएफ आपको मिलती है कहां पर? यूट्यूब पे, upsc adda247 पे। जल्दी जल्दी आ जाएंगे दोस्तों फटाफट। ओके चलिए, बहुत बढ़िया, जल्दी आएंगे दोस्तों। एक बार क्लास को लाइक कर देंगे, शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए दोस्तों। हमारे पास सुबह क्लास आपकी सेवा में हाजिर हो जाते हैं हम लोग। शफीक सुहेल जी वेलकम सलाम, कैसे हैं शफीक जी? यहाँ पर सुबह सात बजे आप लोगों की सेवा में आ जाते हैं। यहाँ करंट अफेयर्स से हम लोग स्टार्ट करते हैं शिवप्रिया सर के साथ, उसके बाद हिंदू एडिटोरियल चलता है, ठीक है। फिर उसके बाद मेरी क्लास दस बजे स्टार्ट होती है दोस्तों यहाँ पर NCERT की, ठीक है। NCERT की मेरी क्लास स्टार्ट होती है सुबह दस से ग्यारह स्टार्ट होती है। मेरी दिन में दो क्लासेस हैं, एक दस से ग्यारह मैं पढ़ाता हूं आपको यहां पर दोस्तों NCERT, और अभी क्लास सिक्स की NCERT चल रही है, सिक्स टू ट्वेल्व पढ़ाऊंगा यहां पर, ठीक है, NCERT. और शाम को छह से सात मैं पढ़ाता हूं यहां पर इंडियन Geography के बारे में, ठीक है, बिल्कुल। आ, नीरज जी जय हिंद, कैसे हैं? Sushmita Tagore ji good morning, Vikram Singh Rajawat ji good morning, Rohit Singh Bhishi good morning to all, ठीक है दोस्तों। एक बार क्लास को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देंगे फटाफट, ठीक है दोस्तों। हम आज पढ़ने वाले हैं ऑस्ट्रेलिया के बारे में। यहाँ पर जल्दी जल्दी सब लोग जुड़ जाएंगे। यहाँ मैं आपको लास्ट क्लास में बता चुका था, ऑस्ट्रेलिया जैसे भारत में अट्ठाईस राज्य हैं, ऐसे ऑस्ट्रेलिया में सात राज्य हैं। Bushra Rain ji good morning, Ravi Kumar ji good morning, good morning to all, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया का ये क्या है? ये ऑस्ट्रेलिया का एक राज्य है, इसका नाम है वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया। मैं आपको बता चुका हूं इसके बारे में, ठीक है। यहां पर ये ऑस्ट्रेलिया का दूसरा राज्य है दोस्तों, इसको कहते हैं नॉर्दर्न टेरिटरी। ये भी मैं आपको बता चुका हूं यहां पर नॉर्दर्न टेरिटरी। ये ऑस्ट्रेलिया का तीसरा राज्य है, इसको कहते हैं साउथ ऑस्ट्रेलिया। ये ऑस्ट्रेलिया का चौथा राज्य है दोस्तों, इसको कहते हैं हम लोग क्वींसलैंड। ऑस्ट्रेलिया का चौथा राज्य इसको क्या कहते हैं? क्वींसलैंड कहते हैं। ऑस्ट्रेलिया का ये पांचवा राज्य है हमारे पास, इसको कहते हैं दोस्तों New South Wales, New South Wales. Australia का छठा राज्य है दोस्तों, इसको कहते हैं विक्टोरिया। ऑस्ट्रेलिया का सातवां राज्य है दोस्तों, उसका नाम है तस्मानिया, ठीक है। हमने इसके बारे में पढ़ा था, जाना था यहां पर बिल्कुल। अंतमा पाल जी गुड मॉर्निंग, बहुत बढ़िया, गुड मॉर्निंग एवरीवन। चलिए आगे देखते हैं यहाँ पर हमारे पास, फिर मैंने फिजिकल मैप दिखाया। आज हमारे पास दोस्तों क्या स्टार्ट हो रही है मैं आपको पहले बता दूं। यहाँ पर मैं आपको यहाँ Geography की NCERT करा रहा हूं, ठीक है। ये क्या है हमारे पास दोस्तों, NCERT सीरीज चला रहा हूं यहाँ पर, ठीक है। NCERT किस चीज की पढ़ा रहा हूं यहाँ, Geography की, भूगोल की NCERT पढ़ा रहा हूं, ठीक है। Geography की कौन सी NCERT है, ओल्ड NCERT है, ठीक है, यहां पर ये कौन सी क्लास की NCERT है? सिक्स क्लास की NCERT है। ठीक है, यहां पर कौन सी यूनिट चल रही है दोस्तों? फोर्थ यूनिट चल रही है उसकी। ठीक है, कौन सा चैप्टर चल रहा है? चैप्टर नंबर फिफ्टीन चल रहा है। ठीक है, चैप्टर का नाम क्या है? Australia resource and its utilisation. Australia में जो भी संसाधन मिलते हैं हमारे पास उसके बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं। कहां पर? NCERT के माध्यम में। क्लास का टाइमिंग क्या है रोज का? सुबह दस से ग्यारह रेगुलर क्लासेस हमारे पास यहां पर, आप सब लोग जुड़ सकते हैं इस टाइम पर। ठीक, यहां पर चलिए ओके, राजा बाबू आ चुके हैं, आइए स्टडी विलेज, नीरज जी, हम्म, बिल्कुल बिल्कुल, सनशाइन स्टेट, पूजा राठौर जी, बुशरा रैन जी, आ, बिल्कुल। देखिए यहाँ वर्ल्ड Geography यहाँ मिलेगी, इंडियन Geography आना है शाम को छह से सात इंडियन Geography चल रही है यहाँ। दोस्तों मैंने आपको कल बताया था, देखिए ध्यान से मैं आपको कुछ दिखाने वाला हूं आज, बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण चीजें दिखाऊंगा आज मैं आपको। और जैसे मैंने साउथ अमेरिका दिखाया था आपको, साउथ अमेरिका के सारे जानवर दिखाए थे आपको, एनिमल्स दिखाए थे, इसी प्रकार से आज हम क्या करेंगे, ऑस्ट्रेलिया के सारे जानवर देखेंगे। तो आज हम बात करेंगे ऑस्ट्रेलिया के दोस्तों वाइल्ड लाइफ के बारे में। चलते हैं ऑस्ट्रेलिया के अंदर वाइल्ड लाइफ में चलेंगे, मतलब वन्य जीव में चलेंगे यहां पर। ठीक है, ऑस्ट्रेलिया में वन्य जीव में चलेंगे। आज हम लोग, हमारा टॉपिक क्या है? वन्य जीव ऑस्ट्रेलिया का वाइल्ड लाइफ। दोस्तों ऑस्ट्रेलिया में हमारे पास दो प्रकार के जानवर मिलते हैं। पहले जानवर को हम बोलते हैं मार्सुपियल एनिमल्स। क्या कहते हैं दोस्तों? मार्सुपियल एनिमल्स। मार्सुपियल एनिमल्स कहते हैं पहले जानवर को, यहां पर पहले एनिमल को मार्सुपियल एनिमल्स। ठीक है, दूसरे एनिमल की बात करते हैं दोस्तों, हम लोग इसको कहते हैं प्लैटिपस। क्या कहते हैं? प्लैटिपस एनिमल। ठीक है, यहां पर इसका मतलब मार्सुपियल एनिमल कौन से होते हैं, कल मैंने बताया था इसके बारे में। Those who have pouches, pouches on their body. Marsupial animal वो जानवर होते हैं जिनकी बॉडी में आगे थैला होता है, लाइक कंगारू, कंगारू होते हैं। प्लैटिपस एनिमल वो वाले जानवर होते हैं जो अंडे देते हैं। कह सकते हैं platypus animal are those animal who lays eggs. ये मैंने कल बता चुका था आपको यहां पर। ठीक है, यहां पर हु लेज एग्स, जो अंडे देते हैं दोस्तों, उसको हम लोग क्या कहेंगे? प्लैटिपस। तो ऑस्ट्रेलिया के वन्य जीव में, वाइल्ड लाइफ में दो तरह के जानवर मिलेंगे हमारे पास, मार्सुपियल और प्लैटिपस। इतनी बात क्लियर है, कल मैंने आपको बताया था यहां पर। ठीक है, यहां पर दोस्तों जो बच्चे हिंदी माध्यम से हैं, इसको मार्सुपियल को हम लोग कहने वाले हैं धानी प्राणी। ठीक है, धानी प्राणी कहते हैं मार्सुपियल्स को हम लोग यहां पर। ठीक है, यहां और प्लैटिपस को दोस्तों हम लोग प्लैटिपस ही बोलते हैं।
प्लैटिपस, ठीक है। और जो अंडे देते हैं, जो अंडे देते हैं हमारे पास वो प्लैटिपस हो गए यहां पर, जिनके बॉडी में आगे क्या है दोस्तों, यहां पर थैला लगा हुआ है बॉडी के आगे यहां पर, उसको हम लोग क्या कहते हैं, मार्सुपियल्स कहते हैं यहां पर। बहुत बढ़िया, चलिए बिल्कुल सही। सुषमा जी जय हिंद, कैसे हैं Sushma ji? Sanjeev ji good morning, Manoj Kumar ji good morning, Anam Khan ji good morning. चलिए बहुत बढ़िया, जय हिंद सुषमा जी। देखिए ध्यान से दोस्तों, हमने देखा ऑस्ट्रेलिया के वन्य जीव में दो प्रकार के जानवर मिलेंगे, एक होंगे मार्सुपियल एनिमल्स, एक प्लैटिपस होते हैं। मार्सुपियल कौन से होते हैं, जिनकी बॉडी में आगे थैला लगा होता है, इसका मतलब कंगारू की बात कर रहे हैं हम लोग यहां पर, ठीक है। उसके बाद प्लैटिपस की बात करेंगे, वो जानवर होते हैं जिनके हम बिल्कुल ठीक है, यहां पर वो जानवर होते हैं जिनके जो अंडे देते हैं यहां पर, ठीक है। ये मैं कल बता चुका था यहां, ठीक है, इतनी बात क्लियर है। फिर मैंने आपको क्या बताया था यहां पर, हमारे पास पहले मार्सुपियल का एग्जांपल देखेंगे दोस्तों। हमारा एक एग्जांपल था कंगारू, कंगारू मतलब कहते हैं हम लोग कंगारू। कंगारू की बात करेंगे, कंगारू वो जानवर है, पहला सवाल ये कहां रहते हैं, ये ऑस्ट्रेलिया के अंदर जो मैदानी क्षेत्र होता है, ऑस्ट्रेलिया के अंदर जो मैदान होते हैं वहां पर रहते हैं कंगारू, ठीक है। ये किस पे निर्भर होते हैं, ये खाते हैं ग्रासेस एंड लीव्स, ठीक है। ये क्या खाते हैं, ग्रासेस एंड लीव्स खाते हैं ये लोग, उस पर जीवित रहते हैं यहाँ पर। तो हम कह सकते हैं ये घास और पत्तियां खाते हैं, घास और पत्तियां खाते हैं। कौन, ये कौन लोग यहां पर, कौन है ये, ये हम कहते हैं कंगारू, ठीक है, यहां पर। तो ठीक है, हम बात करेंगे दोस्तों यहां पर कंगारू हो गए। उसके अलावा फिर मैं बात करता हूं यहां पर, एक तो कंगारू हो गया, दूसरा जानवर की बात करते हैं हम, हम लोग यहां पर, एक थे कोआला, कोआला, ठीक है, यहां पर कोआला, ये भी मैं कल बताया था आपको मैंने यहां पर। पहला सवाल, ये कहां रहते हैं, पेड़ों पे रहते हैं। ये कहां रहते हैं, ये रहते हैं पेड़ों पे रहते हैं यहां पर। और पेड़ कौन से दोस्तों, यहां पर यूकलिप्टस के पेड़ हैं। कौन से पेड़ हैं ये, यूकलिप्टस के पेड़ हैं, यूकलिप्टस के पेड़ हैं। जब पेड़ों पे रहते हैं तो पेड़ों पे क्या करते हैं, ये पत्तियां खाते हैं। क्या खाते हैं, पत्तियां खाते हैं यहां पर, ठीक है। यहां पर क्या खाते हैं, पत्तियां खाते हैं, लीव्स उस पे जीवित रहते हैं यहां पर, ठीक है। इनकी खास बात क्या है, ये रात के समय, रात के समय मतलब अगर हम बात करेंगे नाइट होती है, नाइट को दोस्तों हम लोग आप सब जानते हैं रात होती है, ये रात के समय क्या करते हैं, जागते हैं। रात के समय क्या करते हैं, जागते हैं उल्लू की तरह, मतलब कहते हैं वेकअप, वेक अप, जागते कब है, रात के समय। और जब दिन होता है यहां पर ये जानवर क्या करते हैं, दिन के समय क्या करते हैं दोस्तों, यहां पर दिन के समय ये सोते हैं। दिन के समय क्या करते हैं, सोते हैं, मतलब स्लीप। दिन के समय क्या करते हैं, सोते हैं उल्लू की तरह, रात को जागते हैं, दिन में सोते हैं। तो कंगारू देख लिया, कोआला देख लिया यहां पर, बिल्कुल। गुड मॉर्निंग रूही जी, राजा बाबू, बिल्कुल बिल्कुल, तस्मान डेविल देखा, देख, बिल्कुल सही बात है।
चलिए दिखाते हैं अभी हम लोग यहाँ पर। देखिए कोआला कंगारू हो गए। Good morning Ajay Kumar ji, Gopal Murari ji good morning. दोस्तों एक बार क्लास को लाइक कर देंगे, एक बार क्लास को लाइक कर दिए सब लोग, जो हमारे जितने दोस्त छोटे भाई बहन जो जितने साथ में हमारे पास, सब क्लास को लाइक कर देंगे। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी कर लीजिए। NCERT चल रही है क्लास सिक्स की दोस्तों, मैं कंगारू आपको नोट्स भी बनवा रहा हूं साथ में यहाँ पर हिंदी इंग्लिश में। मार्सुपियल एनिमल कौन से होते हैं? वो जानवर जिनके आगे थैला होता है। हम बात करेंगे कंगारू, उसका एग्जाम्पल हो गया। कंगारू कहां रहते हैं? मैदानों में रहते हैं। वो क्या खाते हैं? घास और पत्तियां खाते हैं कंगारू, ठीक है। इसके अलावा दूसरा जानवर है कोआला। कोआला कहां रहते हैं? पेड़ों पर रहते हैं यहां पर। और दोस्तों एक चीज और बता दूं आपको कोआला के बारे में, कोआला आपके पास क्या नाम है, मतलब टेडी बियर की तरह दिखते हैं। याद रखना कोआला जो है टेडी बियर की आकार का दिखता है, ठीक है, टेडी बियर के आकार का दिखता है यहां पर। और क्योंकि इसकी जो नाक होती है, इसकी नोज होती है कोआला की यहां पर, ठीक है, हम बात करेंगे इसकी नोज होती है वो कैसी होती है, फ्लैट होती है, चपटी होती है इसकी नाक, ठीक है, और काले रंग की होती है। इसकी नाक कैसी होती है? चपटी होती है और काले रंग की होती है। किसकी? कोआला की। अभी दिखाता हूं आपको यहां पर, बिल्कुल। Renu Kumari ji good morning, Shivani Saini ji good morning. चलिए बहुत बढ़िया, ठीक है, देखेंगे दोस्तों हम लोग अब देखते हैं यहां पर हम लोग कहां जाने वाले हैं। अब मैं आपको ये डायग्राम दिखाने वाला हूं, समझेंगे हम लोग यहां पर जिसके बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। दोस्तों ये हमारे पास आप देख पा रहे हो ये कंगारू है। आप देखिए दोस्तों ये क्या है, हमारा कंगारू है, आप देख सकते हैं। मैंने बताया ये मार्सुपियल एनिमल्स है। मार्सुपियल क्या होते हैं यहां पर, जिनके आगे थैला होता है और थैले में क्या है, बच्चे रखते हैं, अपने यंग वंस को रखते हैं। ये क्या हो गया, मार्सुपियल एनिमल्स आपके सामने, ठीक है, आप देख सकते हैं यहां पर। बिल्कुल पूजा राठौर जी बिल्कुल पिक दिखा रहा है, बिल्कुल पूजा जी देखिए पिक्चर, कंगारू आपने देखा होगा। फ्यूचर में अगर ऐसा हो गया पूजा, भविष्य में 2040 में आप अगर ऑस्ट्रेलिया में सेटल होते हैं, वहां पर अगर आपके साथ साथ कंगारू चलेगा, आपको सामान के लिए थैला चाहिए होता है, सामान बाजार से लाने के लिए कंगारू का पाउच खोलो, सामान डाल दो, टूथब्रश, ठीक है, यहां पर आपके आ, कह सकते हैं इसके अंदर क्या नाम है, मतलब आटा, दाल, चीनी, चावल यहां डाल सकते हैं, तो वहां घर जाकर निकाल लो। यहां पर ऐसे भी लोग इस्तेमाल कर सकते हैं फ्यूचर के अंदर इस चीज का। बिल्कुल ऋतिक शुक्ला जी गुड मॉर्निंग। चलिए बहुत बढ़िया, आगे देखिए समझ में आ गया। तो मार्सुपियल क्या होता है, हमारा कंगारू हमारा एग्जाम्पल हो गया मार्सुपियल्स का। मार्सुपियल ऑस्ट्रेलिया में पाए जाएंगे, ये ऑस्ट्रेलिया में दोस्तों मिलते हैं। एक बार क्लास को जल्दी से लाइक कर देंगे। बिल्कुल पांडा जैसा दिख रहा है, पांडा भी दिखाते हैं, बिल्कुल इधर देखिए ध्यान से, इतनी बात समझ में आती है। चलिए बहुत अच्छी बात दोस्तों, आगे देखते हैं हम लोग यहां पर कोआला। कोआला कैसा दिखता है, आप देखिए ये रहा कोआला। कोआला कैसा दिखेगा आपके सामने है, ये रहा कोआला। आप देखिए यहां पर ये क्या करता है, पेड़ पे रहता है दोस्तों, पेड़ों पे। ये पेड़ कौन सा है, मैंने बताया था यूकलिप्टस का पेड़ है। कौन सा है, यूकलिप्टस का पेड़ है दोस्तों। यहां पर ऑस्ट्रेलिया में यूकलिप्टस के पेड़ मिलते हैं, ठीक है। यूकलिप्टस के पेड़ पे रहता है। क्या खाता है ये, पत्तियां खाता है। क्या खाता है दोस्तों, लीव्स खाता है, पत्तियां खाता है यहां पर, ठीक है। यहां पर ये क्या करता है दोस्तों, ये जागता कब है? वेकअप, वेकअप होता है जागना। ये जागता दोस्तों है रात में, ये रात का शहंशाह होता है। कब जागता है? रात को जागता है। और ये सोता कब है? स्लीप, सोता कब है ये? ये सोता है दिन में। याद रखना, दिन में तो सोता है उल्लू की तरह और रात में जागता है। यहां पर इसकी नाक कैसी है? चपटी है और काले रंग की है, देखने में टेडी बियर की तरह लगता है। अभी आपने सुना होगा ऑस्ट्रेलिया की न्यूज में, बिल्कुल बिल्कुल थैला। आ, राहुल जी नमस्कार, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं? Palak, Palak Thakur ji very very good morning, ठीक है, बहुत बढ़िया। आगे देखते हैं, चलिए बहुत अच्छी बात है। दोनों तस्मानिया डेविल देखा, चलिए देखते हैं तस्मानिया डेविल को देखेंगे अभी यहां पर। ऋतिक जी बिल्कुल बिल्कुल ऋतिक जी, ये शाकाहारी होते हैं, ये शाकाहारी होते हैं, ये मांसाहारी बन जाते हैं किसी और के लिए। मतलब अभी डिंगो डॉग दिखाऊंगा, डिंगो, बिल्कुल ठीक है। यहां पर चलिए देखते हैं, यहां पर आपने तस्मानिया डेविल की बात करते हैं, अभी दिखाएंगे लास्ट में तस्मानिया डेविल, ठीक है। यहां पर इतनी बात क्लियर हो गई, यहां तक क्लियर है बच्चों, ठीक है। एक बार दोस्तों सभी दबा के क्लास को लाइक कर देंगे, सभी दोस्त छोटे भाई बहन जितने भी लोग हैं सभी लोग यहां पर क्लास को एक बार लाइक कर देंगे, शेयर करके सब्सक्राइब करना दोस्तों बिल्कुल ना भूलिए चैनल को। आप ही के हित के लिए यहां पर पूरी NCERT चलाई जा रही है सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक की पूरी प्लेलिस्ट मिल जाएगी आपको NCERT की। हमारे पास सिक्स क्लास के अंदर अभी फोर्थ यूनिट चल रही है, ठीक है। डेली सुबह दस से ग्यारह क्लास होती है, फोर्थ यूनिट है, ठीक है। अब हमारे पास एक यूनिट और आ गई है अंटार्कटिका, फिफ्थ यूनिट, ये खत्म करते ही हम सेवेंथ क्लास में एंटर कर जाएंगे। सिक्स से लेके ट्वेल्थ तक क्लास नोट्स पीडीएफ सब कुछ फ्री मिलता है। कहां पर? यहां पर upsc adda247 पे। एक बार क्लास को लाइक कर देंगे सभी लोग, सभी दोस्त लाइक कर देंगे जल्दी क्लास को। हम्म temperature doesn't allow us, temperature climate हमें अलाउ नहीं करेगा यहां पर। इसका स्लीपिंग का टाइम टेबल गलत बना रखा है, इसकी मम्मी डांटती नहीं है इसको, मम्मी जी डांटती नहीं है बेटा रात को, ये नहीं बोलती रात को सो जा, ये रात को नहीं, इसकी मम्मी खुद रात को जागती है। चलिए बहुत बढ़िया, ठीक है दोस्त समझ में आ गया। इधर देखिए ध्यान से, अब देखेंगे यहां पर ये हमारे पास क्या है, दो जानवर देखें यहां पर, एक और जानवर होता है हमारे पास यहां पर, एक और एनिमल होता है यहां पर, ठीक है। हम बात करेंगे दोस्तों उस एनिमल के बारे में बात करने वाले हैं हम लोग यहां पर। हम्म बिल्कुल ठीक है, यहां पर समझ में आ गया। यहां पर हम बात करेंगे दोस्तों, यहां हमारे पास दूसरा एक और जानवर होता है, आपने सुना है एक गाना दिल डिंग डोंग डिंग डोंग बोले, ठीक है, दिल डिंग डोंग डिंग डोंग बोले, उसकी बात नहीं करेंगे दोस्तों। इस डिंग डोंग से याद रखना डिंगो डॉग क्या होता है, डिंगो डॉग होता है, डिंगो कुत्ता, कुत्ते का नाम क्या है दोस्तों वहां, डिंगो, ठीक है, डिंगो डॉग होता है यहां पर, डिंगो ठीक है, डिंगो डॉग होता है। ये डिंगो डॉग क्या करता है, ये खेतों में छोड़ा जाता है जब भेड़ बकरियां चर रही होती हैं, जहां खेतों में घास कम हो जाती है, पानी की कमी होती है और भेड़ आ जाती हैं चरने के लिए, तो क्या करते हैं लोग वहां के, वहां डिंगो डॉग को छोड़ देते हैं। एक तरह का दोस्तों ये वाइल्ड डॉग है, जंगली कुत्ता है। क्या है? वाइल्ड डॉग है, ये जंगली कुत्ता कह सकते हैं इसको हम लोग यहां पर कह सकते हैं, जंगली कुत्ता है ये, ठीक है, डिंगो। अब मैं दोस्तों आपको डिंगो डॉग दिखा रहा हूं यहां पर, दिल थाम के बैठिए, डिंगो के पास चलते हैं हम लोग यहां पर। Dingo is waiting for you, कह रहे हैं बच्चे मुझे इन देखने बहुत टाइम हो गया यहां पर, ठीक है। यहां पर हम बात करेंगे दोस्तों, ये देखिए यहां डिंगो, ये क्या है, डिंगो डॉग हो गया आपके सामने यहां, बिल्कुल ठीक है। डिंगो कंगारू हंटर, बिल्कुल देखो कंगारू हंटर कह सकते हैं, कोआला हंटर कह सकते हैं इसको यहां पर, ठीक है। यहां पर डिंगो होता है आपके सामने है, आप देखिए यहां पर, यहां बिल्कुल ठीक है। दोस्तों एक बार क्लास को लाइक कर देंगे सभी छोटे भाई बहन जितने भी हैं क्लास में, सबको क्लास को फटाफट लाइक करेंगे। हम डिंगो के पास चल रहे हैं, this is a dingo dog, देखने में बहुत डरावना लग रहा है यहां पर। यहां इसकी आंखें देखो, तिरछी तिरछी आंखें, सिर्फ शिकार की तलाश में, कहीं मुझे पेड़ पे कोआला मिल जाए कोआला खा जाऊंगा, ठीक है। तो ये मांसाहारी होते हैं। अगर कंगारू मिल जाए कंगारू को झपट लूंगा, उसके बच्चे को झपट लूंगा। अगर भेड़ बकरियां मिल गई, मुझे भेड़े मिल गई, भेड़ के पीछे दौड़ूंगा। ये इसका मकसद होता है, इस लक्ष्य से इसको पाला जाता है। डिंगो डॉग जंगली कुत्ता है, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। आशीष कुमार सिंह जी कैसे हैं आशीष जी? चलिए कोई बात नहीं। देखो इंसान तो अच्छा होता है, यहां पर कुत्ते भी अच्छे होते हैं, वफादार होते हैं, पर जंगलियत जो होती है इंसान के अंदर होती है। जंगलियत, जंगलीपना होता है इंसान के अंदर होता है। दो रास्ते मिलते हैं, एक अच्छा रास्ता एक बुरा रास्ता, ऐसी इनके अंदर होता है यहां पर, इसलिए इनको जंगली कुत्ता कहा जाता है। बिल्कुल वॉल्फ जैसा लग रहा है, बिल्कुल सही बात है, वॉल्फ जैसा लगता है, बिल्कुल बिल्कुल। गुस्सा है आप लोगों से, इसलिए गुस्सा है आप लोगों से, आप क्लास में रेगुलर नहीं रहते, क्लास में रेगुलर आया करो, ये हंसेगा भी, लाफिंग भी करेगा, लाफ भी करेगा, इसलिए क्लास में रेगुलर आओ वरना नाराज हो जाएगा ये आपसे। आपके भविष्य का सवाल है। आगे देखते हैं यहां पर, चलिए बहुत बढ़िया, बिल्कुल फॉक्स की तरह लग रहा है देखने में, फॉक्स है पर है डॉग, ठीक है। यहां पर ये कैसा है, फॉक्स की तरह, पर एक्चुअल में डॉग है ये, डिंगो डॉग, ठीक है, समझ में आ गया। यहां पर डिंगो डॉग देखा दोस्तों। हम बात करेंगे अब, हमारे पास एक बहुत ही जरूरी जानवर आने वाला है यहां पर, प्लैटिपस की बात करेंगे दोस्तों। प्लैटिपस, अब बोलोगे ये प्लैटिपस कहां है, दिखा दूं अभी आपको, बात समझ में आता है। प्लैटिपस, ठीक है दोस्तों, प्लैटिपस की बात करेंगे, ये वाला हमारा जो पार्ट है प्लैटिपस की बात करेंगे। यहां प्लैटिपस की बात करते हैं, पहला सवाल यहां पर ये क्या देगा, अंडे देगी, ठीक है। ये जानवर क्या देता है दोस्तों, अंडे, एग्स देता है, ठीक है।
ठीक है, ये जानवर हमारे पास कहां दोस्तों? पानी में, वाटर में रह सकता है, हमारे धरती पे रह सकता है, ठीक है। और ये क्या कर सकता है? सुरंग बना सकता है, कह सकते हैं टनल भी खोदता है, जमीन में खुदाई भी कर देता है अपनी चोंच से। ये क्या करता है? टनल डिग करता है, यहां पर तीन काम कर लेता है। ये आपको पानी में पाया जाएगा, पानी में भी तैर सकता है। ये क्या कर सकता है? जमीन पे चल सकता है, जमीन की बात करते हैं, भूमि पे चल सकता है ये यहां पर, ठीक है। और ये क्या कर सकता है? हमारे पास भूमि को खोद भी सकता है, भूमि को खोद सकता है ये अपनी चोंच से। यहां पर अगर ये चलेगा दोस्तों, इसका मतलब इसके चार पैर होते हैं। कितने होते हैं? इसके चार पैर होते हैं। किसके? यहां पर हम प्लैटिपस की बात करने वाले हैं, छोटा सा जानवर है, अभी दिखाता हूं आपको इसके बारे में। आ, आशीष कुमार जी, हम लोग ऑस्ट्रेलिया पढ़ रहे हैं। ये ऑस्ट्रेलिया के अंदर जो भी जानवरों की बात करूंगा आज मैं, सारे ऑस्ट्रेलियन मिलेंगे। ये क्या है? ऑस्ट्रेलियन कुत्ते हैं, ऑस्ट्रेलियन कंगारू है। और अभी ईमू दिखाऊंगा आपको, ईमू अभी दिखाऊंगा। एक ऐसी चिड़िया है जो हंसती रहती है, बिना बात हंसती है। एक चिड़िया ऐसी जो हंसती रहती है, एक चिड़िया ऐसी होती है यहां पर जो अगर मान लो ट्रेन निकली या कार निकली तो कार की आवाज जो होती है वो आवाज निकाले, मिमिक्री स्पेशलिस्ट, मिमिक्री करती है। अगर मान लो जंगल में कोई और कौवा, चुरैटा, चिड़िया बोल रही है, उसकी आवाज को कॉपी करके कॉपी करेगी, डांस करती है वहां पर। एक हंसने वाली, एक डांसिंग वाली, सब देखेंगे चिड़िया, बिल्कुल। अच्छा, किस राज्य में मिलती है? किसकी क्या पूछ रहे हैं, किस राज्य में मिलती है? हम्म आ, प्रीतम वर्मा जी, अभी तक कितनी क्लास लग गई है? प्रीतम जी, इसी महीने हमारा नवंबर में स्टार्ट हुआ था बैच, NCERT की क्लासेस चल रही हैं। मैंने NCERT में आपको पूरा अफ्रीका प्लेलिस्ट मिल जाएगी, आपको पूरी पूरी प्लेलिस्ट है यहाँ पर। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको पूरा अफ्रीका करा चुका हूं, ठीक है, पूरा साउथ अमेरिका करा दिया और पूरा ऑस्ट्रेलिया हो जाएगा मंडे ट्यूसडे तक, ठीक है, यहाँ पर। उसके बाद अंटार्कटिका चलेंगे, सेवेंथ क्लास में आ जाएंगे उसके बाद हम, ठीक है, बिल्कुल अभी आ रहे हैं। प्रेम, प्रेम कुमार जी गुड मॉर्निंग। आशीष जी किस किसकी बात पूछ रहे हैं आप, जल्दी बताइए। आशीष जी आप किसकी बात, कौन सा किस राज्य में मिलती है? देखिए अगर डिंगो डॉग की बात करेंगे ये क्वींसलैंड में ज्यादा मिलेंगे, क्वींसलैंड, डिंगो डॉग क्वींसलैंड में मिलते हैं। प्लैटिपस की बात करेंगे जो समुद्री तटीय इलाका होगा वहां पर, और जमीन दोनों पे मिलेगी समुद्र के तट के आसपास, ठीक है। और नाबिया जी वालेकुम सलाम, कैसे हैं नाबिया जी? हम्म ठीक है, यहां पर स्थान करा देखो प्लैटिपस कहां मिलेगा दोस्तों, यहां पर जो समुद्र के पास जो इलाका होता है, समुद्री इलाका होता है उसके पास जो वहां मिलेगा, क्योंकि ये क्या करता है, अंडे भी देती है और क्या करते हैं यहां पर, ये क्या चलती भी है जमीन के ऊपर। यहां पर डिंगो डॉग दोस्तों कहां मिलेगा, क्वींसलैंड में। कहां मिलेंगे, क्वींसलैंड नाम की जगह है, वहां मिलते हैं। मैं आपको दिखा देता हूं साथ साथ जो भी हम कर रहे हैं यहां पर। अब देखिए मैंने दो चीज बताई आपको, यहां पर मैंने बताया डिंगो डॉग दिखाया, यहां दोस्तों हम देखेंगे अब यहां पर आप देख सकते हैं ये रहा आपके सामने प्लैटिपस, प्लैटिपस है ये आपके सामने, ठीक है, इतनी बात क्लियर है।
चलिए बहुत बढ़िया, देखते हैं पवन जी गुड मॉर्निंग, कैसे हैं पवन जी? काफी लेट हो गए आप आज, ठीक है। पवन शर्मा जी गुड मॉर्निंग, ठीक है। देखो प्लेटिपस है यहां पर, आप देखो यहां पानी के अंदर है, पानी में जो घासें मिल रही हैं एक्वेटिक ग्रासेस हैं, एक्वेटिक ग्रासेस मेरीन ग्रासेस कहते हैं इसको हम लोग, ठीक है दोस्तों। आगे देखेंगे हम लोग यहां पर ये क्या है, पानी के अंदर चल रही है, चार पैर हैं इसके, एक दो तीन और पीछे इसके हो गया चार, चार पैर है इसके, पानी में चल सकती है। आप देख सकते हैं पानी से बाहर निकल कर आ रही है, आपके पास क्लास में आ रही है, ये क्लास में पढ़ने आती है यहां पर, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आगे देखते हैं यहां पर ये क्या है हमारे पास, ये पूरा प्लेटिपस है। यहां पर दो पैर यहां, दो पैर यहां, इसकी चोंच देखेंगे हम लोग, इसकी चोंच देखिए, इसकी चोंच देखिए, अपनी चोंच से क्या करती है, बड़े बड़े कारनामे करती है। इसकी जो चोंच होती है ये टनल खोद देती है। यहाँ पर आपको ड्रिल मशीन की जरूरत नहीं है, अपनी चोंच मार मार के, चोंच मार मार के क्या करती है, खुदाई कर देती है प्लेटिपस। जो क्या करती है, इसकी स्पेशलिटी क्या है दोस्तों, यहाँ पर एक पैर ये रहा, एक पैर ये रहा, एक ये रहा, एक ये रहा, इसका मतलब चार पैर हैं इसके। ये कहां रहती है, ये वाटर बॉडी में रहती है यहां पर, ठीक है, और जमीन पे भी रह सकती है यहां पर, ठीक है। ये और क्या करती है दोस्तों, अंडे देती है यहां पर। और दोस्तों क्या कर सकती है ये यहां पर, ये क्या करती है, खुदाई करती है, डिगिंग कर सकती है यहां पर। तो आपने देखा यहां प्लेटिपस किस तरह का है, आपके सामने है यहां पर। हम्म, हम्म, ऋतिक जी इसकी नोज नहीं, आ, नेल की तरह है, बिल्कुल सही बात है। पब्लिक की भारी मांग पे तस्मानिया डेविल दिखा दीजिए। अच्छा ठीक है, यहां पर दिखाते हैं तस्मानिया डेविल। देखिए दोस्तों हम लोग दिखाते हैं, अब यहां पर तस्मानिया डेविल की बात करेंगे। यहां पर एक सेकंड देखिए, देखिए ये रहा, आपको तस्मानिया डेविल देखना है, पहले इसके दांत देखो। देखो ये कह रहा है बेटा ज्यादा मत देखो मुझे, मैं खा जाऊंगा। इसके दांत काउंट कर लो, इसकी जीभ देख लो। यहां पर तस्मानिया डेविल आपके सामने ये रहा, ठीक है। यहां पर इसका एक्चुअल शेप आप देख सकते हैं। यहां पर आप देखिए ये क्या है, एक चूहे की तरह दिखता है। क्या दिखता है, एक चूहे की तरह दिखेगा तस्मानिया डेविल, ठीक है। यहां पर आप देख सकते हैं चूहे की तरह दिखता है, पर जो दांत बाहर निकलते हैं वो पिक की तरह निकलते हैं। पिक के दांत बाहर की तरफ होते हैं, तो क्या है इसके दांत पिक की तरह दिखते हैं। यहां पर आप देख सकते हैं रंजीत वर्मा जी हेलो, कैसे हैं? हम्म बिल्कुल बिल्कुल। आ, सुषमा जी ये तस्मानिया डेविल है। सुषमा जी ये जो जानवर मैं दिखा रहा हूं आपको दोस्तों, ये तस्मानिया नाम की जगह है, इसका नाम क्या है? तस्मानिया डेविल। तस्मानिया में मिलेगा ज्यादातर, तस्मानिया डेविल कहते हैं यहां पर। ये क्या है दोस्तों? तस्मानिया डेविल नाम का जानवर है। देखने में चूहा और पिग का कॉम्बो लग रहा है यहां पर, और ये शिकार भी करता है। आप देख सकते हैं गुस्से में है तस्मानिया डेविल, यहां पर सिर्फ इंतजार कर रहा है आपकी क्लास का, यहां क्लास खत्म हो और ये घास फूस में चलेगा, शिकार की तलाश में निकलता है। यहां पर चूहे की तरह दिखता है यहां पर। चलिए बहुत बढ़िया, यहां पर चलिए बहुत अच्छी बात, ठीक है, समझ में आ गया। तस्मानिया डेविल देख लिया राजा बाबू, ठीक है, संतुष्ट। आगे देखते हैं। चलिए दोस्तों हम तस्मानिया डेविल से आगे चलते हैं। हम लोग यहां पर हम लोग क्या देख रहे थे हमारे पास, हमने दोस्तों यहां पर जो आपको पढ़ाया अभी तक, ठीक है, जो मैंने पढ़ाया, मैंने आपको क्या क्या दिखा दिया, कंगारू दिखाया, कोआला दिखाया, डिंगो डॉग दिखाया, प्लैटिपस दिखाया, यहां तक समझ में आया? जल्दी बताइए, आपने नोट कर लिया, कॉपी कर लिया? इसको कॉपी भी करना है, जो मैं बोर्ड पे लिख रहा हूं दोस्तों सब आपको कॉपी करना है यहां पर। इज इट कॉपीड? ठीक है, कॉपी हो गया। एम्फीबियंस, ठीक है, उभयचर अभयचर, ठीक है, यहां पर चलिए देखते हैं हम लोग यहां पर। अब हमारे पास यहां पर दोस्तों एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज हमारे पास आने वाली है, चिड़िया। हम चिड़िया की बात करेंगे दोस्तों, यहां बहुत सारी चिड़िया प्लस चिड़ैटा मिलता है। यहां पर हम बात करेंगे किसकी, बर्ड्स बहुत सारी हैं यहां पर, चिड़िया बहुत सारी हैं। एक चीज और, जितने भी दोस्त हमारे भाई बहन यहां पर जुड़े हैं हमारे लिए, ठीक है, यहां पर जितने भी पुरुष जाति के, पुरुष जाति, प्रजाति, जनजाति, जो भी पुरुष समाज के हैं यहां पर भी जुड़े हैं हमारे साथ, उन सबको इंटरनेशनल मेंस डे की हार्दिक शुभकामनाएं। बट हु केयर्स, कौन जानता है, कौन पहचानता है इंटरनेशनल मेंस डे, ठीक है। हम वुमेन्स डे पे भी शुभकामनाएं देते हैं। अब हमारे पास भारत के संविधान में समानता का अधिकार है, राइट टू इक्वालिटी है, यहां पर समानता का अधिकार है, तो महिलाओं को हम कहते हैं कि बधाई देते हैं इंटरनेशनल वुमेन डे की। अब पुरुषों को इंटरनेशनल मेंस डे। चलिए बहुत अच्छी बात है। यहां पर लगभग मेंस है हमारे पास क्लास के अंदर। देखो चिड़िया की बात करेंगे यहां पर, मैंने चिराटा बोला तो आपको समझ में आया। यहां आ, पक्षी का ऑस्ट्रेलिया पक्षी अभी दिखा रहा है पक्षी भैया। यहां पर चिड़िया की बात करेंगे, इसी में आ जाएंगी। हमारे पास एक चिड़िया मिलेगी दोस्तों, ईमू। कौन सी मिलती है? ईमू। ईमू चिड़िया मिलेगी आपको, ठीक है। ये चिड़िया बहुत बड़ी होती है, कह सकते हैं इसको, ये ये साइज में क्या होता है, बिग बर्ड है, ठीक है, बड़ी चिड़िया है। Who can not fly, who can not fly, जो उड़ नहीं सकती, ठीक है, जो उड़ नहीं सकती ये चिड़िया। But who can run fast, who can run fast, लाइक ऑस्ट्रिच। ऑस्ट्रिच जो जा, जानवर है, आपने सुना होगा, ऑस्ट्रिच की बात सुनी होगी। ऑस्ट्रिच, दिस ऑस्ट्रिच कहां मिलेगा दोस्तों? अफ्रीका में। ऑस्ट्रिच कहां मिलता है? अफ्रीका में। ऑस्ट्रिच जैसे दौड़ता है ये चिड़िया ईमू वैसे दौड़ती है यहां पर, ठीक है। यहां हम बात करेंगे, देखिए यहां हमने टॉपिक क्या देखा इसके अंदर, देखिए ध्यान से दिखाता हूं अभी ईमू कैसी दिखती है। ईमू बहुत बड़ी चिड़िया है, यहां अपने ज्यादा वेट के कारण क्या करती है, ये उड़ नहीं पाती यहां पर। उसके बाद उड़ती तो नहीं है पर दौड़ सकती है यहां पर बहुत तेज ऑस्ट्रिच की तरह दोस्तों यहां पर। चलिए बता रहा हूं, ऑस्ट्रिच आपको दिखा देता हूं दोस्तों। आप लोग देखिए ऑस्ट्रिच देखेंगे हमारे दोस्त, छोटे भाई बहन, हमारे प्यारे बच्चों, देखो यहां पर ऑस्ट्रिच की बात करेंगे हम लोग यहां पर, ठीक है। हम बात करेंगे किसकी, ईमू की बात करते हैं पहले, ईमू, ठीक है दोस्तों। ये रही ईमू आपकी, ठीक है, कैसी है ईमू, ये रही आपके पास, आप देख सकते हैं यहां पर। ये कहां मिलेगी? बहुत सारी जगह। ये क्या है, ऑस्ट्रेलिया के अंदर, मैंने बताया था ऑस्ट्रेलिया को पहले न्यू हॉलैंड बोलते थे, यहां आपको मिल जाएगी। ये इसका नरकंकाल है, क्या है, नरकंकाल है इसका, जो पाया गया है सदियों पहले आपके सामने यहां पर। चलिए बहुत बढ़िया, ईमू की इमेज दिखा दूं, बिल्कुल दिखा दी मैंने। ऑस्ट्रिच जैसी दिखती है, बिल्कुल कंगारू जैसी नहीं, ऑस्ट्रिच जैसी। अब देखिए दोस्तों, ये आप देख पाएंगे अपनी प्यारी ईमू, ठीक है, क्या है आपकी प्यारी ईमू। इसकी हाइट कितनी है, मान लेते हैं यहां पर राजा बाबू खड़े हो गए, यहां पर राजा बाबू खड़े हो गए, राजू राठौड़ जी खड़े हो गए। यहां पर राजू राठौड़ की हाइट से ज्यादा इसकी हाइट होगी यहां पर, ठीक है, इंसान से ज्यादा लंबाई होती है किसकी दोस्तों, इसका नाम है ईमू। ईमू नाम की चिड़िया है, कहां मिलेगी ये? ये दोस्तों आपको ऑस्ट्रेलिया में पाई जाती है, यहां पर ऑस्ट्रेलिया में। ऑस्ट्रेलिया में जब ये पाई जाती है, इसका मतलब ये उड़ नहीं सकती पर भाग सकती है। Who can not run, who can not fly but run fast. बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। स्टूडेंट डाउट not, Shivam Tiwari ji नमस्कार, कैसे शिवम जी, आपने इसको देखा है, सही बात है। पूजा राठौड़ जी आपके घर में पल रही है छोटी मोटी, चलिए बहुत बढ़िया, ठीक है, समझ में आ गया। ऑस्ट्रिच देखिए, चलिए आगे देखेंगे, समझ में आ गया। यहां पर दोस्तों ये NCERT चल रही है क्लास, चैनल को एक बार सब्सक्राइब करेंगे सभी भाई बहन, चैनल को एक बार सब्सक्राइब कर देंगे, क्लास को लाइक कर देंगे जल्दी से, फटाफट क्लास को एक बार लाइक कीजिए जल्दी से, लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दिए फटाफट। हम्म सुषमा भारती कितने फिट की होती है? सुषमा भारती बोलती है सर कितने फिट की होती है? देखिए नॉर्मली हम बात करेंगे इंसान की हाइट होती है साढ़े पांच फीट और छह फीट के बीच में, साढ़े पांच और छह के बीच में होती है। ये छह प्लस होती है, सिक्स प्लस अमिताभ बच्चन की हाइट की है, मतलब अमिताभ बच्चन के हाइट की है कौन? ये वाली ईमू, ठीक है। मतलब अगर बिग बी अगर सामने खड़े जाएंगे तो ईमू को यूं चारा खिला सकते हैं यहां पर। चलिए बहुत बढ़िया, <clears throat> आगे देखते हैं हम लोग।
आगे देखिए, समझ में आ गया यहां पर। तो हमने दोस्तों ऑस्ट्रिच देख ली। अब ऑस्ट्रिच के बाद आते हैं हम कहां, अपने मुद्दे पे जो हम टॉपिक पढ़ रहे हैं यहां पर। देखिए हमारा टॉपिक दोस्तों यहां पर आपने देखा ईमू नाम की चिड़िया मिलेगी, किस प्रकार की होती है, मैंने वो चिड़िया आपको दिखा दी, यहां पर लाइव चिड़िया दिखा रहा हूं आपको, ठीक है। यहां पर चलिए बहुत अच्छी बात है, बिल्कुल बिल्कुल इतनी बात समझ में आती है सबको। एक बार क्लास को लाइक कर देंगे भाइयों बहनों, एक बार क्लास को लाइक कर दीजिए। अगर सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को फटाफट दोस्तों सब्सक्राइब करेंगे जल्दी यहां पर, ठीक है। यहां पर इसके बाद हम बात करेंगे, यहां पर एक और चिड़िया होती है कूकाबुर्रा, कूकाबुर्रा, कूकाबुर्रा नाम की चिड़िया है यहां पर दोस्तों, कूकाबुर्रा, ठीक है। यहां पर कूकाबुर्रा। अब देखो दोस्तों कूकाबुर्रा की बात करेंगे, इसको हम लोग किस नाम से जानते हैं, इसको कहते हैं हम लोग लाफिंग जकास। लाफिंग झकास मत कह देना, झकास नहीं बोला, जकास मतलब कह सकते हैं इसको, क्या नाम है, हंसता या हंसती हुई जकास। पहले शक्तिमान आता था, उसमें कहता जकाल था, जकाल फा वो, ठीक है, उसकी बात नहीं कर रहा मैं यहां पर दोस्तों। हम बात करेंगे लाफिंग जकास। कूका बुर्रा को क्या कहते हैं, लाफिंग जकास। ये हमेशा हंसती रहती है, जैसे लड़कियों की तरह, कभी यूं शर्मा के, कभी यूं शर्मा के, कभी शर्मा के, शर्माती रहती है, हंसती रहती है, ऐसी चिड़िया है कूका बुर्रा। कौन सी है, ऑस्ट्रेलिया के जंगलों में पाई जाएगी आपको कूका बुर्रा, हंसती हंसाती चिड़िया। चलिए बहुत बढ़िया, यहां पर समझ में आ गया। हम्म, बिल्कुल बिल्कुल समझ में आ गया बच्चों, इतनी, इतनी बात समझ में आ गई। देखिए दोस्तों एक बार क्लास को लाइक कर देंगे सभी भाई बहन, क्लास को लाइक करिए और सब्सक्राइब नहीं किया नीचे जाइए, आप सब्सक्राइब का बटन प्रेस कीजिए, प्रेस आइकन को प्रेस कीजिए। NCERT class 6 चल रही है, 6 से लेकर 12 तक पढ़ा रहा हूं, नोट्स साथ में बनवा रहा हूं आपके। अब बच्चे बोलेंगे सर कूका बुर्रा दिखाओ हमें, हमें कूका बुर्रा देखना है यहां पर, ठीक है दोस्तों। कूका बुर्रा देखेंगे हम लोग, आप बिल्कुल देखेंगे कूका बुर्रा। देखिए दोस्तों हम लोग यहां देखते हैं, हमारे पास कूका बुर्रा की बात करेंगे यहां पर, ये रही सुंदर सी बुर्रा, ठीक है, कूका बुर्रा, सुंदर सी चिड़िया हमारे पास ये रही, आप देख सकते हैं दोस्तों, ये रही कूका बुर्रा, बिल्कुल समझ में आ गया कूका बुर्रा। देखिए और देखिए यहां पर ये मुस्कुराती रहती है, हंसती रहती है सारी परिस्थितियों में। अगर मान लो किसी की अगर डेथ भी हो जाती है तो भी मुस्कुराएगी, यहां पर शर्माएगी, बहुत शर्मीली चिड़िया है। यहां आप देख सकते हैं, यहां पर ये क्या है, आकाश में देख रही है, कोई कोई चील तो मेरा शिकार करने नहीं आ रहा, चील आएगा तो जंगल के अंदर घुस जाएगी। कूका बुर्रा मतलब शातिर भी होती है, दिमाग की शातिर भी होती है, यहां पेड़ों पर रहती है कूका बुर्रा, ठीक है। यहां पर समझ में आ गया कूका बुर्रा। चलिए आगे देखते हैं हम लोग।
कूका बुर्रा आपने देख ली चिड़िया यहां पर, ठीक है। कूका बुर्रा कैसी होती है, लाफिंग जैकॉस भी कहते हैं इसको यहां पर। हम्म, शाकाहारी है, बिल्कुल सही बात है, शाकाहारी है यहां पर, बिल्कुल। रूही त्यागी जी आप लोग क्लास में बैठे हैं इसलिए नहीं हंस रही है, इसलिए नहीं हंस रही। चलिए ओके, लाइक तो सब करते हैं, राजा बाबू लव करता है चिड़ियाओं से, बहुत अच्छी बात है। देखिए हंसू जी, अगर आप नेट जेआरएफ की बात करते हैं, एक पेपर कॉमन होता है उसके अंदर, अगर आप Geography से पीएचडी करोगे, अगर Geography से पीएचडी करोगे तो आपको यहां पर डिपार्टमेंट कौन सा है पीएचडी में Geography का, जियोलॉजी है, जियोमॉर्फोलॉजी है, जियोसिंक्रोलॉजी है, कौन सा है। अगर जियोमॉर्फोलॉजी टॉपिक लेते हो वहां ये चीज आती है, ठीक है। जियोमॉर्फोलॉजी अगर टॉपिक है आपके पास तो वहां पर physical structure of the earth पूरा आएगा, यहां पर कॉन्टिनेंट्स के बारे में आएगा, क्लाइमेट कल्चर के बारे में आएगा, अगर जेआरएफ करते हो जियोमॉर्फोलॉजी से। गुड्डू सिंह जी गुड मॉर्निंग, कैसे हैं गुड्डू जी? चलिए बहुत बढ़िया। कूका बुर्रा आपने देख लिया, आई होप सो आपको समझ में आ गया कूका बुर्रा। दोस्तों हम अगली चिड़िया देखने वाले हैं यहां पर। कूका बुर्रा के बाद में एक और चिड़िया है, उस चिड़िया का नाम ऐसा है कि आप भी कहोगे सर ये कैसा नाम है यहां पर। भैया इस चिड़िया का नाम है, अगली चिड़िया ऑस्ट्रेलिया में जो मिलती है उस चिड़िया का नाम है लायर बर्ड। क्या नाम है दोस्तों? लायर बर्ड। अब कहोगे सर लायर तो झूठा होता है, ठीक है, यहां पर इसको कहते हैं लायर बर्ड, ठीक है। यहां पर लायर बर्ड के नाम से इस चिड़िया को जानते हैं हम लोग। अगली चिड़िया लिखेंगे लायर बर्ड, बिल्कुल। चलिए सूरज जी आ चुके हैं हमारी क्लास में। चलिए बताइए लायर बर्ड की बात करेंगे यहां पर, ठीक है। यहां पर देखेंगे लायर बर्ड की बात करते हैं दोस्तों हम लोग, ठीक है। यहां पर ये देखो, ये जो होती है लायर बर्ड, ये मिमिक्री आर्टिस्ट होती है। ये क्या करती है? मिमिक करती है, ठीक है, मिमिक करती है, मिमिक्री आर्टिस्ट। मतलब अगर हम बात करेंगे जैसे चिड़िया का सॉन्ग होता है, मतलब बर्ड्स सॉन्ग, चिड़िया जो गाना गाती हैं उस गाने को जैसा वो गाएंगी वैसा का वैसा कॉपी करके अपनी सुरीली आवाज में गा देगी लायर बर्ड, ठीक है। अगर यहां आसपास में कुत्ते भौंक रहे हैं बहुत सारे, कहते हैं बार्किंग डॉग। अगर बार्किंग डॉग की बात करेंगे दोस्तों यहां पर, अगर कुत्ते भौंकते हैं वहां पर तो क्या होता है, जैसे कुत्ते भौंकते हैं जो आवाज आती है बाहू बाहू वाली, वैसी आवाज भी निकाल देगी कौन? लायर बर्ड, ठीक है दोस्तों। अगर पास में से क्या होता है, पासिंग कार निकली, अगर कार गुजरती है आसपास से, यहां पर कार की जो भी आवाज होती है उस आवाज को एज इट इज बोल देगी, आपको फील ही नहीं होगा, आपको लगेगा जंगल के अंदर कार कहां से आ गई। भैया वो कार नहीं है, वो लायर बर्ड है, ठीक है, लायर बर्ड है वहां पर, ठीक है। जैसे तोता होता है, हम तोते को बार बार नाम बताते हैं, बेटा नाम बोल नाम बोल, वो नाम बोलता है, वैसे ही लायर बर्ड है। यहां पर हम बात करेंगे लायर बर्ड मिमिक्री आर्टिस्ट होती है, मतलब कह सकते हैं जॉनी लीवर के, मतलब ये चिड़ियाओं की जॉनी लीवर है। कौन है? चिड़ियाओं की जॉनी लीवर है, ये चिड़ियाओं की राजपाल यादव है, ठीक है। यहां पर चलिए बहुत बढ़िया। मुनेंद्र पाल जी गुड मॉर्निंग, कैसे हैं? राहुल आ, राहुल पटेल जी गुड मॉर्निंग।
बिल्कुल नीरज, अपनी आवाज बार बार सुनाओगे आपको आवाज बिल्कुल मिलेगी इसके अंदर। यहां पर समझ में आया? यहां पर दोस्तों एक बार क्लास को लाइक कर देंगे, एक बार लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए फटाफट, ठीक है। यहां पर तो दोस्तों हम बात करेंगे लायर बर्ड की बात करेंगे। ये मिमिक्री आर्टिस्ट होती है, मिमिक करती है और यहां चिड़ियाओं के गाने गाती है, यहां पर कुत्तों की आवाज निकाल लेती है और गाड़ियां गुजरती हैं उसकी भी कॉपी कर लेती है। मैं आपको दिखाता हूं यहां पर ये कैसी होती है चिड़िया, ठीक है। देखिए यहां पर अब मैं आपको चिड़िया दिखाने जा रहा हूं। यहां पर देखिए लायर बर्ड, ये रही हमारे पास लायर बर्ड, आप देख सकते हैं यहां पर। इसको झूठी चिड़िया मत बोल देना दोस्तों, this the lyre bird. क्या है ये लायर बर्ड है यहां पर। सौरभ मेलोडिक, क्या बात है सौरभ जी, आप ही की बात हो रही थी, सौरभ मेलोडिक जी आ चुके हैं, नमस्कार। लायर दिखा दूं, सरबजीत भी क्लास में है आज, क्या बात है। देखिए सरबजीत जी यहां पर हम बात करेंगे, ये आपकी कौन सी है? लायर बर्ड है, ऑस्ट्रेलिया में पाई जाती है दोस्तों लायर बर्ड। आपको कुछ मोर की तरह नहीं दिख रही? मोर की तरह दिख रही है, पर मोर के पर इस तरह से फैलते हैं, इसके पर आप देख सकते हैं किस प्रकार के हैं यहां पर। ठीक है, दिख गया लायर बर्ड, लायर बर्ड दिख गई दोस्तों। एक बार क्लास को लाइक कर दीजिए सब दोस्त, जितने भाई बहन हैं सब लोग क्लास को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए दोस्तों। लायर बर्ड दोस्तों कहां पाई जाएगी? आपको ऑस्ट्रेलिया में पाई जाती है। कहां पाई जाएगी ये? ऑस्ट्रेलिया में पाई जाएगी। अगर इससे बोलेंगे लायर बर्ड के सामने हम बोलेंगे यहां सौरभ जी की आवाज निकालो, सौरभ जी कुछ बोलेंगे, सौरभ जी आपकी आवाज कॉपी कर लेगी पूरी, ठीक है। अगर कार निकलेगी, कुत्ते भौंकेंगे, चिड़िया गाना गाएंगी, कोयल चिड़ाटा कौवा कुछ भी बोलेगा उसकी एज इट इज आवाज सुना देगी आपको निकाल के। Lyre bird is very very talented bird, ठीक है, बहुत ही ज्यादा प्रतिभाशाली है, बहुत ही ज्यादा टैलेंट है इसके अंदर, टैलेंटेड बर्ड है वहां की। अगर पूछे टैलेंटेड बर्ड ऑफ कहां की, ऑस्ट्रेलिया की, तो कहेंगे लायर बर्ड है टैलेंटेड बर्ड, बिल्कुल। Kalyani Das ji good morning Kalyani ji, okay ठीक है। चलिए आगे देखते हैं दोस्तों, यहाँ पर लायर बर्ड हमने देख ली। लायर बर्ड कहाँ है? देखो हमारे पास यहाँ पर कंडीशन आती है, हमने आपको जो भी पढ़ाते हैं क्लास के अंदर NCERT के अंदर, अगर वहां एक शब्द आपको दिया गया है, अगर मेन चीज क्या होती है, हम ऑडियो विजुअल दोनों दिखाते हैं यहाँ पर। अगर आप कोई नाम पढ़ रहे हो तो उस चीज को हम बोर्ड पे डायरेक्ट दिखाएंगे, देखो ये रहा, ठीक है, ऐसा दिखता है, तो आपके माइंड में बड़ी चिड़िया का नाम भूल जाओ, पर उसकी इमेज आपके माइंड में सेट रहती है, यहां पर इस प्रकार की होती है, ठीक है, बहुत बढ़िया। चलिए ओके, कॉपी करने में माहिर है, सही बात है। यहां पर ये टीपू सुल्तान है, मतलब टीपने में माहिर है, ठीक है, इतनी बात क्लियर है। चलिए बहुत अच्छी बात।
यहां तक आई होप सो आपको क्लियर हो चुका है। यहां पर ये चिड़िया चुड़ैटे की बात चल रही थी हमारे पास यहां पर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। गुड मॉर्निंग प्रेम लोधा जी, कैसे हैं? तोमन तोमन साहू जी गुड मॉर्निंग। तोमन से नाम आया, नाम याद आया तोमन से, याद रखना हमारे पास जो ईरान है, ईरान की करेंसी क्या थी पहले? ईरानियन रियाल थी, अब ईरान की जो मुद्रा हो चुकी है तोमान हो चुकी है। याद रखना ईरान की जो करेंसी है टोमान हो चुकी है, ठीक है। यहां पर तोमान इसकी करेंसी है ईरान की, ठीक। यहां पर चलिए बहुत बढ़िया, आगे देखते हैं। देखिए अब हम बात करेंगे दोस्तों, हम आगे बढ़ते हैं। अगली स्लाइड पे आपको लिखना है क्रॉप्स। अब हमारे पास ऑस्ट्रेलिया में कौन कौन सी फसल पाई जाती है? पहला सवाल तो मेरे सामने आता है फसलों के बारे में। मैं कह सकता हूं यहां पर major part of Australia is dry due to excess of desert. इसको हिंदी में बोलते हैं ऑस्ट्रेलिया का, इसको कॉपी करेंगे आप लोग, मैं आपको साथ साथ क्लास में नोट्स बनवाता हूं बाइलिंगुअल। ऑस्ट्रेलिया का अधिकतर भाग शुष्क होता है, शुष्क होता है क्योंकि यहां अत्यधिक मरुस्थल पाए जाते हैं, अत्यधिक मरुस्थल पाए जाते हैं, ठीक है। यहां पर तो हम बात करते हैं दोस्तों ऑस्ट्रेलिया का मैक्सिमम पार्ट क्या है, सूखा पड़ा हुआ है क्योंकि वहां मैक्सिमम डेजर्ट है। मैं बता चुका हूं लास्ट क्लास में, हमारे पास ऑस्ट्रेलिया में पांच प्रकार के डेजर्ट होते हैं, Great Sandy Desert, Great Victoria Desert, Gibson Desert, Simpson Desert, Stuart Stony Desert. Last class देखना दोस्तों, एक बार क्लास को लाइक कर देंगे जल्दी से, एक बार क्लास को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देंगे फटाफट, चैनल को सब्सक्राइब कर दिए जल्दी से फटाफट। बिल्कुल बिल्कुल अजय जी बिल्कुल सही बात है। विकास जी, विकास सोनकर जी हेलो कैसे हैं? निधि मौर्य जी नमस्कार। माय नेम इज सेटअप हो जाता है पिक्चर से, राजा मुरारी कुमार जी बहुत बढ़िया। देखिए दोस्तों यहां पर हम बात करेंगे, यहां अत्यधिक भाग कैसा है इसका, शुष्क है ऑस्ट्रेलिया का। अब खेतीबाड़ी की बात करते हैं दोस्तों तो हम इसका अगला पॉइंट बोल सकते हैं, only four percent land of Australia Only 4% land of Australia is used for cultivation, for cultivation. हम लोग क्या बोलेंगे इसके अंदर? ऑस्ट्रेलिया के कुल 4% भूमि पर कृषि कार्य होता है। 4% भूमि पर कृषि कार्य होता है। अब मैं मैप में दिखाता हूं आपको यहां ऑस्ट्रेलिया में खेतीबाड़ी कहां होगी। यहां पर, जहां पर याद रखना दोस्तों, जहां वर्षा होती है ऑस्ट्रेलिया में खेतीबाड़ी दोस्तों कहां होगी? जहां पर वर्षा होती है। और दोस्तों वर्षा ऑस्ट्रेलिया में कहां होती है? ऑस्ट्रेलिया के ईस्ट में होती है, साउथ ईस्ट में होती है और साउथ वेस्ट में होती है। यहां पर ऑस्ट्रेलिया के पूरब में वर्षा होती है, ऑस्ट्रेलिया के दक्षिण पूरब में वर्षा होती है, ऑस्ट्रेलिया के दक्षिण पश्चिम में वर्षा होती है। ठीक है, यहां पर दोस्तों हमारे पास क्या है, यहां वर्षा की बात करते हैं। सिर्फ 4% इलाका ऐसा है जहां खेतीबाड़ी हो सकती है। लायर बर्ड का टैलेंट नेचुरल होता है, बिल्कुल नेचुरल है। आकाश पनवार जी हेलो, कैसे हैं? आ, शीतल नागी जी good morning, Saroj Kumar ji good morning, Ashish Kumar ji good morning, कैसे हैं सब लोग? ठीक है दोस्तों, एक बार क्लास को लाइक करके शेयर सब्सक्राइब कर देंगे फटाफट। सभी लोग दोस्तों इतने भाई बहन हमारे पास, एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और क्लास को लाइक कर दीजिए। NCERT चल रही है, सुबह 10 से 11 टाइम है, रेगुलर टाइम है, ठीक है, यहाँ कोई गैप नहीं है, कोई छुट्टी नहीं है। दिवाली, होली, दशहरा, ईद कोई ऑफ नहीं है। 10 से 11 एक घंटा आप 24 घंटे में से निकाल सकते हो पढ़ाई के लिए। और ये चीज क्या है, NCERT आपके आज भी काम आएगी, जिंदगी भर काम आएगी। NCERT 6 से 12 तक पढ़ाऊंगा, जिंदगी के साथ भी जिंदगी के बाद भी। एलआईसी जीवन बीमा की तरह है बच्चों, यहां पर आपके बच्चे भी पढ़ेंगे फ्यूचर के अंदर किताबें, ठीक है। हम रहे या ना रहे पर हमारा ज्ञान आपकी कॉपियों के अंदर होगा और वो कॉपियां आपके बच्चों के पास जाएंगी पढ़ने के लिए। आगे देखते हैं यहां पर दोस्तों हम बात करेंगे only 4% land of land of Australia is used for cultivation. सिर्फ 4% भूमि ऐसी है जहां पर यहां पर कल्टीवेशन होता है। यहां एक बार क्लास को लाइक कर देंगे दबा के, सब लोग क्लास को लाइक करिए, शेयर सब्सक्राइब करिए। यहां पर नीरज जी एक काम करो, वहां जाके तुम लायर बर्ड को ले ही आओ, ठीक है। यहां पर लायर बर्ड को बिल्कुल आप लेके आ सकते हो वहां पर जाके पाल के, अगर ऑस्ट्रेलिया से आ सकती है तो कस्टम पे कर पाओगे तो ले आना, ठीक है। यहां पर दोस्तों हम बात करेंगे, देखिए मैं ऑस्ट्रेलिया की वो जमीन दिखा रहा हूं जहां बारिश होगी। चलते हैं ऑस्ट्रेलिया की जमीन के ऊपर हम लोग। यहां पर भारत से बड़ा है क्षेत्रफल में ऑस्ट्रेलिया, एरिया में India is the 7th largest country and Australia is the 6th largest country. देखो दोस्तों यहां वर्षा कहां होगी मैं आपको बता दूं। यहां पर देखिए, यहां से हवा आती है, इस तट पर टकराएगी यहां पर, तो ये जो जगह है आप देख पा रहे हैं यहां पर, ठीक है, जो मैं मार्क करने जा रहा हूं वहां वर्षा होगी, क्योंकि बारिश वाली, क्योंकि यहां पैसिफिक ओशन प्रशांत महासागर से विंड डिफ्लेट करती है। दोस्तों हमारे पास ये वाला जो एरिया है ये वर्षा वाला क्षेत्र है, यहां खेतीबाड़ी होती है, ठीक है। यहां पर क्या होता है दोस्तों, खेतीबाड़ी होती है, यहां तक खेतीबाड़ी होगी। उसके बाद आप देख सकते हैं यहां पर खेतीबाड़ी के अलावा फिर यहां होती है खेतीबाड़ी यहां पर, ठीक है। यहां ऑस्ट्रेलिया में यहां पर सिर्फ खेतीबाड़ी होती है। यहां पर कैसे होती है मैं आपको बता देता हूं इसके बारे में। देखिए दोस्तों यहां पर हमारे पास क्या है, एक पर्वत है, ग्रेट डिवाइडिंग रेंज, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया के ईस्ट में खेतीबाड़ी होगी दोस्तों, कहां होगी? ऑस्ट्रेलिया के ईस्ट में, पूरब में खेतीबाड़ी होगी। और ये क्या है दोस्तों, साउथ ईस्ट है, ऑस्ट्रेलिया के साउथ ईस्ट में खेतीबाड़ी होती है। और दोस्तों ये वाला होता है साउथ वेस्ट होता है, ऑस्ट्रेलिया के साउथ वेस्ट में खेतीबाड़ी होती है, ठीक है। अब सवाल आता है, यहां पर हम बात करेंगे दोस्तों, यहां पर एक माउंटेन पड़ेगा, यहां पर एक पर्वत पड़ता है इस जगह, और वहां पर्वत के कारण वर्षा पड़ती है। दोस्तों पर्वत का नाम क्या है, उस माउंटेन का नाम क्या है? उस माउंटेन को हम लोग कहते हैं डार्लिंग रेंज। क्या कहते हैं दोस्तों? डार्लिंग रेंज। डार्लिंग नदी भी है ऑस्ट्रेलिया में, पर यह पर्वत है, ये पर्वत है डार्लिंग रेंज की वजह से साउथ वेस्ट में वर्षा पड़ती है। और मरे और डार्लिंग नदियां यहां मिलेंगी, मरे और डार्लिंग नदियां यहां मिलेंगी, और डार्लिंग पर्वत कहां मिलेगा? यहां मिलेगा डार्लिंग पर्वत, ठीक है। इतनी बात क्लियर है? चलिए चलिए बहुत बढ़िया। चलिए पिंकू जी आ चुके हैं, गुड मॉर्निंग पिंकू। पिंकू आप काफी लेट आते हो बेटा क्लास के अंदर, बहुत लेट आते हो। एक बार दोस्तों क्लास को लाइक कर देंगे, जल्दी से क्लास को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देंगे फटाफट, ठीक है। अभी टाइम है हमारे पास क्लास के अंदर, तो हम कह सकते हैं ऑस्ट्रेलिया में जो वर्षा होती है हमारे पास, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया का अधिकतर भाग दोस्तों बात करते हैं ये रेगिस्तान वाला है, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया का अधिकतर भाग दोस्तों हमारे पास क्या है, डेजर्ट एरिया है। मैं बता चुका था two third of Australia is covered by desert. ये दोस्तों क्या है, रेगिस्तान है, ठीक है, रेगिस्तान है ये वाला इलाका। यहां आप देख पाओगे, यहां पर दिस इज द डेजर्ट. ये क्या है दोस्तों, ये रेगिस्तान है, ठीक है। यहां तो वर्षा होने की संभावना ही नहीं है हमारे पास, ठीक है। यहां वर्षा होगी नहीं, बारिश कहां होती है, यहां होती है। और अगर मैं दोस्तों यहां बात करता हूं, किसकी बारिश की बात करता हूं यहां पर, तो देखो ये वाला हिस्सा दोस्तों क्या है हमारे पास, ईस्ट है। अगर ईस्ट से वेस्ट जाऊंगा तो बारिश कम हो जाएगी, याद रखना। ऑस्ट्रेलिया में अगर पूरब से पश्चिम की तरफ इधर बढ़ूंगा तो वर्षा की मात्रा कम होती रहेगी, कम होती रहेगी, और यहां होके पूरी समाप्त हो जाएगी वर्षा यहां पर। फिर दोबारा वर्षा यहां क्यों होती है, डार्लिंग पर्वत के कारण, क्योंकि यहां से हमारे वेस्टर्लीज विंड्स आती है, टकराती है पर्वत पे, और मॉइस्चर पैदा होता है, एवेपोरेशन, कंडेंसेशन, और वर्षा हो जाती है। बिल्कुल। हम्म, अभी आ रहे हैं, फसलों पे आ रहा है। गुड मॉर्निंग गौरव सोनी जी, कैसे हैं दोस्तों? एक बार क्लास को बिल्कुल बिल्कुल एक बार क्लास को लाइक कर देंगे सब लोग। डार्लिंग रिवर भी है, बिल्कुल सही बात है यहां पर, बिल्कुल ओके। प्राइस, किस चीज का प्राइस पूछ रहे हो तपन? ठीक है, हुसैन अंसारी जी कैसे हैं हुसैन जी, गुड मॉर्निंग। ठीक है, यहां पर दोस्तों हम बात करेंगे ऑस्ट्रेलिया में यहां बारिश होती है, ये सूखा पड़ जाता है, यहां बारिश होती है, पर्वत पड़ता है, ग्रेट डिवाइडिंग रेंज, मैंने कल बताया था वृहद विभाजित श्रृंखला, उसके कारण यहां पर्वत पड़ जाता है डार्लिंग रेंज, तो डार्लिंग पर्वत यहां पर है हमारे पास, ग्रेट डिवाइडिंग रेंज यहां है, तो ऑस्ट्रेलिया के ईस्ट में, साउथ ईस्ट में और साउथ वेस्ट में बारिश होती है, यहां तक क्लियर है। अब बच्चे पूछते सर फसल कौन सी होगी, अभी आ रहा है, थोड़ा धैर्य रखो, फसलें भी उगाएंगे ऑस्ट्रेलिया के अंदर, बिल्कुल उगाएंगे, फसलें भी उगाएंगे, खेती बाड़ी भी करेंगे, इन चार परसेंट भूमि को हम छोड़ेंगे नहीं, खेती बाड़ी करके लौटेंगे आज हम वहां से। चलिए बहुत बढ़िया। आ, राजा बाबू अभी हमारे पास NCERT में न्यूजीलैंड चैप्टर नहीं है, वैसे मैंने न्यूजीलैंड आपको आ, एक मैंने पहले मैप सीरीज कराई थी इसी पे यूट्यूब पे, तो आपको वहां मिल जाएगा, न्यूजीलैंड पूरा करा चुका हूं उसमें मैप के द्वारा। ठीक है, यहां पर समझ में आ गया, इतनी बात क्लियर है, यहां तक समझ में आती है बात आप सब लोगों को, इज इट क्लियर यहां तक? आई होप सो आपको सब कुछ क्लियर है यहां तक। चलिए बहुत बढ़िया। शिवानी सोनी जी कल क्या संडे नहीं, संडे ऑफ है, कल संडे ऑफ है। मैंने बताया क्लास मंडे से लेके आपकी सैटरडे तक होगी, संडे ऑफ रहता है हमारे पास यूट्यूब का, और कभी कभी संडे को मैं मैराथन क्लास लेता हूं, पर मेरी कल मैराथन नहीं है, कल मोनिका मैम की मैराथन क्लास है। ठीक है, आपके पास सुमन सर की मैराथन क्लास है कल, ठीक है, और हमारे पास शायद आ, आपके पास सर हैं हमारे पास शिवप्रिया सर, उनकी मैराथन क्लास है कल। ठीक है, यहां पर बिल्कुल देखो दोस्तों, यहां पर इतनी बात क्लियर है तो हम आगे बढ़ते हैं। यहां पर देखिए, जैसे आपको पता है हमारा भारत जब से आजाद हुआ है या उससे पहले से दोस्तों हम बात करते हैं, इंडिया की बात करते हैं, हमारा भारत कृषि प्रधान देश है। यहां सब बच्चे जानते हैं हमारा भारत कैसा देश है, एक कृषि प्रधान देश है दोस्तों। उसी तरह से हम बोल सकते हैं जो ऑस्ट्रेलिया है वो भी कृषि प्रधान देश है। याद रखना, हम बोल सकते हैं ऑस्ट्रेलिया भी कृषि प्रधान देश है हमारे पास। Australia is also an agriculturist country, ठीक है, कह सकते हैं इसको दोस्तों हम लोग ऑस्ट्रेलिया कृषि प्रधान देश है, कृषि प्रधान देश है। ठीक है, तो ऑस्ट्रेलिया क्या है, भारत की तरह ही दोस्तों एक कृषि प्रधान देश है। यहां पर प्रभात जी गुड मॉर्निंग, कैसे हैं प्रभात जी? हम्म आ, साउथ अफ्रीका कराऊंगा संदीप जी, बिल्कुल कराऊंगा साउथ अफ्रीका आपको यहां पर। Dimple Kumari ji thank you, very very good morning. दोस्तों हमारे पास जैसे भारत हमारा कृषि प्रधान देश है, ऐसे ही ऑस्ट्रेलिया हमारे पास कृषि प्रधान देश है यहां पर। ठीक है, अब देखो दोस्तों क्या होता है यहां पर ऑस्ट्रेलिया के अंदर दो चीज देखेंगे हम लोग। ठीक है, ऑस्ट्रेलिया में खेतीबाड़ी मैंने बताया ऑस्ट्रेलिया की चार परसेंट भूमि जो है दोस्तों हमारे पास किस काम आती है? खेती बाड़ी के काम आती है, सब लोग जानते हैं, ठीक है, खेती बाड़ी के काम आती है ऑस्ट्रेलिया की चार परसेंट भूमि, सब जानते हैं इसको, ठीक है। यहां पर अब मतलब ये भूमि चार परसेंट है और ऑस्ट्रेलिया एरिया में तो भैया इंडिया से बड़ा है, ऑस्ट्रेलिया छठे नंबर पे आता है, भारत सातवें पे, ऑस्ट्रेलिया से छोटा है इंडिया एरिया में, तो चार परसेंट तो बहुत हो गई वहां की, ठीक है। तो क्या होता है इसको, मतलब खेतों को जुताई के लिए क्या करते हैं, खेतों को जोतने के लिए ये लोग मशीन्स का इस्तेमाल करते हैं। किसका इस्तेमाल करेंगे? मशीनरी का इस्तेमाल करेंगे, मशीनों का इस्तेमाल करेंगे। यहां पर थ्रेशर, हार्वेस्टर, यहां मशीन का इस्तेमाल करते हैं। अब यहां पर देखो हमारे पास लोग जो आबादी पॉपुलेशन है ऑस्ट्रेलिया में, जो आबादी है पॉपुलेशन वो तो कम है, पॉपुलेशन जो ऑस्ट्रेलिया की वो दोस्तों कैसी कम है, कम आबादी अगर जो अनाज उगाएगी इसके अंदर तो मशीन काम जल्दी कर देगी। मशीन कैसे काम करेगी? रैपिडली, मशीन बहुत जल्दी काम कर देगी यहां पर, तो इनको बहुत आराम मिल जाएगा। यहां पर ऑस्ट्रेलिया की चार परसेंट भूमि पे इस्तेमाल क्या करते हैं, वो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हैं, मशीनरी का इस्तेमाल करते हैं। मशीनरी यहां अनाज कम उगता है क्योंकि जनसंख्या वहां की कम है, तो इसलिए जब कम अनाज उगता है तो क्या मशीन जल्दी काम कर देगी यहां पर रैपिडली। मैं आपको दिखा देता हूं मशीन इसकी ऑस्ट्रेलिया की, NCERT में देखेंगे दोस्तों, यहां पर देखिए, यहां पर देखेंगे हम लोग एक मैप है इसके अंदर हमारे पास ऑस्ट्रेलिया का ही बात करेंगे। यहां देखो ये रहा, देखिए दोस्तों हम बात करेंगे ये ऑस्ट्रेलिया के फसलें हैं, आपको अभी इतना विजिबिलिटी नहीं दिखेगी तो मैं आपको दिखा देता हूं इसके बारे में। यहां देखिए ये क्या है, हमारे पास गाड़ी है, थोड़ा सा विजिबिलिटी लुक आ रहा होगा आपके पास। यहां पर ये क्या है, खेतों की जुताई हो रही है यहां पर मशीनों के द्वारा, ये बंदा बैठा हुआ है यहां पर, और ये क्या है हमारे पास घासें हैं यहां पर। इस तरह से हम क्या करते हैं, कल्टीवेशन करते हैं ऑस्ट्रेलिया के अंदर यहां पर। तो क्या होता है यहां पर कलेक्शन ऑफ वीट, वीट को क्या कलेक्ट कर रहा है ये बंदा मशीनों के द्वारा, ठीक है, इतनी बात क्लियर है। हम्म, रीना सहगल जी क्लास का टाइम मैं आपको बता दूं दोस्तों, देखिए मंडे से लेके हमारी क्लास ये वाली दोस्तों होती है सैटरडे तक होती है, डेली क्लास होती है, ठीक है। यहां पर क्लास के दो टाइम है, अगर आप NCERT पढ़ते हो सुबह नोट्स बनाते हो, ठीक है, तो सिक्स से लेके ट्वेल्व तक NCERT पढ़ा रहा हूं। टाइमिंग रहेगा सुबह दस से ग्यारह, ठीक है, टेन टू इलेवन टाइमिंग हमारा मॉर्निंग में। और अगर आप बीपीएससी या स्टेट पीएससी की तैयारी करते हो यहां पर, तो उसमें टॉपिक वाइज मैं करा रहा हूं, शाम को छह से सात में कराता हूं इसी चैनल पे इंडियन Geography. क्या कराता हूं, इंडियन Geography कराता हूं यहां पर, ठीक है, एमसीक्यूज विद सॉल्यूशन कराता हूं यहां पर। आज का इंडियन Geography का टॉपिक है भारत की नदियां, इंडिया की रिवर्स, कौन सी नदी कहां से निकलती है, कहां को गिरती है, कितने राज्य से गुजरती है, सहायक नदियां कौन सी है, कौन से बांध बने हुए हैं, वो बात करेंगे हम आज शाम को छह से सात इसी चैनल पे, कहां पर, इंडियन Geography के अंदर। तो हमारी दो क्लास होती है, मंडे से सैटरडे का स्केड्यूल है, ठीक है, और हर पंद्रह दिन में टेस्ट लेता हूं, मैराथन सीरीज होती है, हर हर पंद्रह दिन में मैराथन सीरीज होती है, यहां तीन घंटे की संडे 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 संडे। और याद रखना दोस्तों, आज शाम को हमारे पास सात बजे इसी चैनल पे आपके पास पॉलिटी का हमारे पास महासंग्राम होने वाला है पॉलिटी का, ठीक है। यहां पर पॉलिटी का नॉलेज वॉर होने वाला है आज दो टीचर्स के बीच में। एक हमारे पास पॉलिटी क्वीन है करुणा मैम, और एक पॉलिटी किंग है हमारे पास, उनका नाम अंकित सर, ठीक है। अंकित सर करुणा मैम के बीच में महासंग्राम पॉलिटी का छिड़ने वाला है शाम को सात बजे, जुड़ना बिल्कुल ना भूलिए उनके साथ। हम्म, आ, कौन कौन ट्रेटर, अरे कोई बात नहीं, यहाँ पर आ, राजू जी वो अपने ही कुछ लोग होते हैं जो डिसलाइक कर जाते हैं, टीचर्स के एफर्ट्स क्या लग रहा है उनको ये नहीं पता होता, ठीक है। यहाँ पर चलिए क्लास टाइमिंग मैं बता रहा हूं, यहाँ पर हसनैन जी सुबह दस से ग्यारह आप जुड़ सकते हैं मेरे साथ यहाँ पर इस क्लास के NCERT वाले में, और शाम को छह से सात आप जुड़ सकते हैं यहाँ पर। यहाँ पर Geography, यहाँ पर यहाँ आपको NCERT मिलेगी ब्रीफ में, बहुत ज्यादा ब्रीफिंग करता हूं, यहाँ आप देख पा रहे हैं किस तरह करता हूं। यहाँ पर, यहाँ पर हमारे पास बीपीएससी वाला एक बैच चला रहा हूं शाम को, यहाँ पर इंडियन Geography स्टार्ट करिए, अभी दो तीन क्लास हुई है बस, ज्यादा नहीं हुआ है, ठीक है। यहाँ पर इतनी बात क्लियर है यहां पर। चलिए दोस्तों आज के लिए इतने रखते हैं हम लोग, ठीक है। कल हम कंटिन्यू करेंगे क्रॉप्स के अंदर, ठीक है। कल क्रॉप्स में कंटिन्यू करते हैं, मतलब मंडे को, मंडे को करेंगे सेम टाइम है, नई उम्मीद नए जोश नए जज्बे के साथ। आज शाम को भी जुड़िए मेरे साथ छह से सात आप लोग, और मंडे को इसको कंटिन्यू करेंगे NCERT को हम लोग। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद जय भारत, ठीक है। वेलकम अविनाश जी, अविनाश जी क्लास को रिकॉर्डेड देख लीजिए। यहां पर अगर कोई दिक्कत होती है कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन आप पुटअप करिए, आपने आंसर डालिए, क्वेश्चन डालिए, मैं रिप्लाई करूंगा उसका, ठीक है। यहां पर कोई समस्या नहीं आएगी, नोट साथ साथ बनाते जाएंगे, यहां पर जहां जरूरत पड़ेगी स्क्रीनशॉट भी ले लेंगे अपने पास, और लैपटॉप में एक फोल्डर बना के सेव कर लेंगे, ठीक है दोस्तों, ठीक है। मिलते हैं अगली क्लास के अंदर, ठीक है। और क्लास को एक बार लाइक कर दीजिए सब लोग, क्लास को लाइक करके शेयर करना और सब्सक्राइब जरूर कीजिए, ठीक है। UPSC Adda247 आप ही के हित के लिए खोला गया चैनल है ये वाला, तो प्लीज सब्सक्राइब करना चैनल को बिल्कुल ना भूलिए। तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।